कक्षा एक के छात्रों के ले कारिक्रम दादा जी चालाक मुर्गी की कहानी सुनाएंगे आलेक SS का पूर का है इसे प्रस्तुत कर रही है अजीत गुपता दोस्तो जय हिंद तो दोस्तो आज तुमसे मिलने आ रहे हैं दादा जी दोस्तो दादा जी को राम राम कहना तो लो मिलो दादा जी से कंद हाँ FE अजी बच्चों राम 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 ओए होए राम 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 दादा जी ना कुछ खाना ना कुछ पीना अब तो बस मुश्किल है जी ना दादा जी आप ये क्या दा रहे हैं बताईए ना अरे वही तो बता रहा हूँ प्यारे बच्चो मैं तुम्हें एक कहानी सुना रहा हूँ सुनोगे ना हाँ लेकिन कहानी ध्यान से सुनना हाँ तो सुनो बहुत दिन पहले की बात है बच्चो किसी गाओं में एक किसान रहता था प्यारे बच्चो वो किसान कहीं से एक मुर्गी ले आया वो मुर्गी बहुत चालाग थी एक दिन किसान ने अपने बड़े बेटे को बुलाया और कहा बेटे इस मुर्गी को जंगल में दाना चुगाने के लिए ले जाओ लड़का पिता जी की बात सुनकर मुर्गी को जंगल में ले गया तो बच्चो जंगल में मुर्गी ने पीट भर कर दाना चुगा जब शाम हो गई तो किसान का बेटा मुर्गी को घर ले आया किसान ने मुर्गी से पूछा क्योरी मुर्गी रानी पेट भर कर तुमने खाया पिया ना तो जानते हो बच्चो उस मुर्गी में क्या जवाब दिया पूछो क्या क्या जवाब दिया ओए होए तो इसमें फूछने की क्या बात है वो ही तो मैं गा रहा था ना कुछ खाना ना कुछ पीना अब तो बस मुश्किल है जीना मुर्गी की बास सुनकर किसान ने अपने बेटे को बुला कर दाटा तुमने मुर्गी को ठीचते दाना क्यों नहीं शुगाया तुम इतना सा काम भी नहीं कर सकते तो जानते हो बच्चो अगले दिन किसान ने अपने दूसरे लड़के को बुलाया और कहा मुर्गी को जंगल में ले जाओ और जी भर कर दाने शुगाओ ये सुनकर किसान का दूसरा बेटा मुर्गी को जंगल में ले गया प्यारे बच्चो मुर्गी सारे दिन दाने चुगती रही जब शाम हो गई तो लड़का मुर्गी को लेकर घर पहुँचा किसान दर्वाजे पर ही ख़़ा था उसने मुर्गी से पूछा क्यों मुर्गी रानी पेट भर कर दाने चुगे के नहीं मुर्गी ने फिर वही जवाब दिया क्या जवाब दिया ना कुछ खाना ना कुछ पीना अब तो बस मुश्किल है जीन हाँ ये सुनकर किसान को उस लड़के पर भी बहुत घुसा आया किसान ने उसे भी खूब डाटा अगले दिन किसान ने सोचा आज मैं ही मुर्गी को दाना चुगाने के लिए जंगल में ले जाओ ये सोच कर किसान मुर्गी को जंगल में ले गया दाना चुगने के लिए मुर्गी को छोड़ दिया अब तुम पूछो किसान ने क्या किया क्या किया किसान ने अरे तो इसमें पूछने की क्या बात है किसान एक पेड की आड में जाकर चुग गया और देखने लगा कि मुरगी दाना चुगती भी है या नहीं तो जानते हो बच्चों क्या हुआ मुरगी ने समझा कि किसान चला गया है और फिर वो मजे से दाने दुनका चुगती रही उधर किसान भी छिपकर मुरगी को देखता रहा तो बच्चों काफी देर बाद किसान मुरगी के पास आया और पूछा कहो मुरगी रानी कुछ मिला दाना पानी मुरगी ने फिर पहले वाला जवाब दिया बताओ बच्चों बताओ बताओ ना कुछ खाना ना कुछ पीना अब तो बस मुश्किल है जीना हाँ अब तो किसान के घुस्से का ठिकाना नहीं घुस्से से वो मुरगी से बोला पाग जा यहां से चली जा जस से तुझे लाया हूं एक भी अंडा नहीं दिया और उपर से जूट भी बोलती है चली जा यहां से चली जा नहीं तो मा तेरी गर्दन काट दूंगा तो बच्चों इतना सुमिकर मुरगी डर गई और मांसे भाग गई भागते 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 मुरगी जंगल में बहुत दूर निकल गई चारों तरफ सन नाटा कहीं कहीं जंगली जानवरों की आवाज हैं फिर वहां उस मुरगी को एक खाली जौपड़ी दिखाई थी वो जट से उसमें गुज गई थोड़ी देर बाद वहां खरगोश आया कौन आया खरगोश खरगोश आया तो उसे ऐसा लगा कि उसकी जौपड़ी में कोई है वो चिलाया अरी अन्मर कौन है कौन है तो मुरगी ने जवाद दिया क्या कहूं कुछ कहा ना जाए बिन कहे फिर रहा ना जाए मुझको कहते जंगल की रानी सब की नजर में बोड़ी सियानी जब मुझको आ जाए जोश खा जाओं भालो खरगोश तो बच्चो मुरगी की ये बास सुनकर खरगोश बहुत डर गया और महां से भाग निकला तो जानते हूं बच्चो थोड़ी दूर पर एक पेड़ था खरगोश उस पेड़ के नीचे बैठ गया और जोर जोर से रोने लगा तभी महां से एक भालू गुजरा कौन गुजरा भालू भालू ने खरगोश से पूछा क्यों खरगोश भाई क्यों रो रहे हो खरगोश बोला भालू भाईया क्या बताऊं मेरी जोपड़ी में पता नहीं कौन घुसाया है मुझे उससे डेर लग रहा है भालू बोला बास इतनी सी बात है मैं आभी उसे भगाता हूँ तो बच्चों ये कहकर भालू खरगोश की जोपड़ी की तरफ गया वहाँ जाकर खुस से बोला हाँ कौन है जो इस जोपड़ी के अंदर बाता है बाहर निकल हब जानता नहीं मैं कौन हूँ तो प्यारे बच्चों मुरगी ने भालू को क्या जवाब दिया क्या कहूं कुछ कहा न जाए बिन कहे फिर रहा न जाए मुझको कहते जंगर की रानी सबकी नजर में बड़ी सयानी जब मुझको आजाए जोष खा जाओं भालू खरगोष हाँ तो बच्चों जानते हो फिर क्या हुआ भालू भी ये सुनकर डर गया और खरगोष से बोला मकया खरगोष भाई तुम्हारी जापोई मैं तो साचे मुझक कोई खातरनाग जानवर आकर बाठ गया है मुझा भी उससे डर लग रहा है भालू की बास सुनकर खरगोष फिर रोने लगा तभी वहाँ से एक केकड़ा गुजरा कौन गुजरा? केकड़ा हाँ, केकड़ा खरगोष को रोते देखकर केकड़े ने पूछा क्यूं भाई? क्यूं रो रहे हो? बात तो बताओ शायद मैं ही तुम्हारी कुछ मदद कर सकूँ खरगोष रोते रोते बोला केकड़े काका कोई मेरी जोपड़ी में छिपा बैठा है वो बाहर ही नहीं निकलता मैं बहुत परेशान हूँ तो बच्चो केकड़ा खरगोष की जोपड़ी की तरफ चल दिया वहाँ जाकर उसने आवाज लगाई हेई जो कोई भी अंदर हो बाहर दिल्दी से आजाओ अंदर से फिर वही आवाज आई क्या कहूं कुछ कहा न जाए बिन कहे फिर रहा न जाए मुझको कहते जंगल की राउनी सबकी नजर में बड़ी सियानी जब मुझको आजाए जोष खा जाओं भालू खरगोष बच्चो मुर्खी की ये बात सुनकर केकला घबराया नहीं वो सीधा जोपड़ी के अंदर घुज गया मुर्खी की डांग पर उसने ऐसा काता ऐसा काता ऐसा काता कि वो चिलाते चिलाते बाहर निकल गई और रोती हुई जंगल में भाग गई इसके बाद केकले ने जाकर खरगोष चे कहा जाओ खरगोष भाईया तुम्हारी जोपड़ी से मुर्खी को बाहर निकाला रहा हूँ अब तुम खुशी से वहां रहो प्यारे बच्चों खरगोष खुशी खुशी गया और अपनी जोपड़ी में जाकर रहने लगा मुर्खी तो भागी भागी अब दादा जी यहां से भाग रहे है अब चुराओ राब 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 दादा जी और अब दोस्तों कारिक्रम का समय समाफ्थ हो रहा है तो भाई सब कहो जय हिन प्रस्तुती सहयोग रमेश्रानी शर्म एवं वंदना निगम प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तुती C.I.E.T.